तो अभी आपको बोल रहा है अगले स्टेप के लिए, जहां पे आपका signature जो है वो मांगा जा रहा है और बोला है कि 500 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और आपका जो फोटो है वो भी जो आपने करना है तो उसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। तो चलते हैं, yes I am ready with image. यहाँ पे जाएगा फोटो और यहाँ जाएगा signature. तो पहले फोटो पे चलते हैं, चूज फाइल। तो जैसे आप देखो ये फोटो जो है इसका डायमेंशन जो रिक्वायर्ड डायमेंशन है उससे बड़ा है और टू बाई टू इंच भी नहीं है। तो मैं आपको दिखाऊंगा टू बाई टू इंच है कि नहीं, कैसे आप कंफर्म कर सकते हो, और साइज जो अपलोड के लिए मांगा गया है उसके बीच में आप कैसे रख सकते हो। पहले तो इसको राइट क्लिक करो आप और फिर ओपन विथ में जाओ, ओपन विथ में आप चले जाओ फोटोज, यहाँ पे आप क्लिक करो और अभी नीचे देखो ये फ्री लिखा हुआ है, इस पे क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे अलग-अलग डायमेंशन आप देख रहे हो यहाँ पे। तो यहाँ पे आपने स्क्वायर क्लिक करना है और स्क्वायर क्लिक करके आपके फोटो को जो है अरेंज करना है ऐसे। तो जब आप स्क्वायर कर रहे हो, ये किया ऐसे, अभी हो गया टू बाय टू। तो इसको कर देते हैं सेव, और सेव करने के बाद भी ये जो फाइल है अभी भी बड़ा है, आप देख सकते हो यहाँ। तो अगला स्टेप क्या है, इसको जाएंगे पेंट में ओपन करना है और इमेज में जाके क्लिक करो और यहाँ पे पिक्सल जो भी आपको साइज करना है, यहाँ पे मैं कर रहा हूँ थाउजेंड बाई थाउजेंड, तो ये साइज अभी चेंज हो गया और मैंने कर दिया सेव। ये फोटो जो है अब अपलोड के लिए तैयार है, थाउजेंड बाय थाउजेंड। signature जो है वो भी बड़ा है, तो signature को भी वैसे ही सेम एक्शन करना है, फोटो में जाके एडिट करना है। आप जो है यहाँ पे जो भी signature को एडजस्ट करना है, three is to one ratio है इसका, तो यहाँ पे थ्री इज टू वन आपको नहीं दिखेगा, तो करीब करीब अंदाजे से आपको करना पड़ेगा जो डिटेल है वो। तो ये एक बार आपने कर लिया, signature जो है इंश्योर कर लिया कि सब कुछ ठीक ठाक है, फिर आपने इसको पेंट में जाके रिड्यूस कर देना है साइज ऐसे। पेंट में ये यहाँ पे क्लिक किया और पिक्सल में जाने के बाद आप कर लो इसको थाउजेंड बाय करीब करीब फाइव हंड्रेड, तो आपका ये भी तैयार हो गया। ठीक है, तो अभी फोटो को करते हैं अपलोड। फोटो पे क्लिक किया और ओपन किया, तो जब फोटो को क्लिक करके ओपन कर रहे हैं तो यहाँ खाली आ रहा है, आपने करना है क्रॉप, और क्रॉप करके जब आप इसको ऐसे स्ट्रेच करोगे, ये देखो ये यहाँ पे फोटो आ गया। ठीक है, सेम चीज जो है signature का करना है आपने, सेलेक्ट, ओपन, क्रॉप, और जैसे ही आप इसको खींचोगे signature जो है आपका पूरा आ जाएगा। आपने इंश्योर करना है कि signature कटे ना, अगर कट रहा है तो फिर आपको स्कैन उस हिसाब से करना पड़ेगा। तो एक बार ये हो गया, फिर कर दो अपलोड। जैसे ही अपलोड होगा आपको दिखाएगा आपका फोटो और signature कैसे, अ, यहाँ पे दिखेगा, और यही चीज जो है आपका OCI में प्रिंट होके आएगा। तो आप ढंग से देख लो, और अगर आपको फिर से अपलोड करना है तो आप अपलोड कर सकते हो, नहीं तो I have uploaded successfully.